Welcome to my channel nursing with easy tricks. आज हम देखने वाले हैं effective learning style के बारे में। तो effective learning style समझने के लिए आपको जो इसका प्रीवियस video है वो देखना पड़ेगा, that is development of effective study habit. उसकी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहाँ पे जाके आप चेकआउट कीजिए। तो चले आज हम पढ़ने वाले हैं अभी effective learning styles क्या है। जब भी हम पढ़ने को बैठते हैं तभी हम किस तरीके से अपनी जो study habits है वो इफ़ेक्टिव बना सकते हैं वो आज हम देखेंगे। तो उसके कुछ टाइल्स है, जैसे कि विजुअल, जैसे कि कुछ लोग ऐसे होते हैं, कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं, अगर टीचर पढ़ा रहे तो जब तक वो शो नहीं करते कि मतलब कोई डायग्राम दिखा के शो नहीं करते कि ये ऐसा है, तब तक उन लोगों को समझ में नहीं आता, क्योंकि उनकी जो स्टाइल है लर्निंग स्टाइल वो विजुअल रहती है। जब वो कुछ देखते हैं तो वो देख देख के ही पढ़ लेते हैं, तो उनकी वो एक स्टाइल रहती है लर्निंग की। वैसे ही कुछ लोगों की ऑडिटरी रहती है, जब तक वो सुनते नहीं, वो कितना भी बुक में से पढ़ ले फिर भी उन लोगों को समझ में नहीं आता जब तक कि वो सुनते नहीं उस चीज़ को। जब टीचर एक्सप्लेन करते हैं और उनके जो स्टडी ग्रुप के मेंबर जब कुछ टॉपिक एक्सप्लेन करते हैं तो वो चीज़ उन लोगों को ज़्यादा समझ में आती है। जैसे कि विजुअल, विजुअल वाले लोगों को क्या देख के समझ में आता है, वैसे ही ऑडिटरी लोगों को जो है वो जब वो कुछ सुनते हैं, जैसे कि रेडियो है, टीवी है, कहाँ पे भी अगर वो सुन रहे हैं तो वो लोग सुन सुन के वो अच्छे तरीके से ग्रास्प कर लेंगे, अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे। तो ये अनदर एक स्टाइल है, अ, effective learning की। देन रीड एंड राइट, कुछ लोग ऐसे रहते हैं जब तक वो लिख के नहीं देखते तब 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 तक उन लोगों की पढ़ाई नहीं होती, या फिर खुद से जब तक वो रीड नहीं करते तब तक उन लोगों को कुछ समझ नहीं आता। तो this is another style that is a read and write. जब वो कुछ भी लिख लेंगे या फिर पढ़ लेंगे तब उनको क्लियर में समझ आ जाएगा, आ जाएगा कि ये क्या है, क्या हम पढ़ रहे हैं आज कम। जब, जैसे कि कुछ लोगों को सुन के है और कुछ लोगों को, अ, देख के समझ में आता है, वैसे ही कुछ लोगों को लिख के और पढ़ के समझ में आता है। देन है काइनेस्थेटिक। काइनेस्थेटिक स्टाइल ऐसी है जब हम कुछ करके देखते हैं, जैसे कि अभी nursing स्टूडेंट जब थेरोटिकली पढ़ते हैं तो उनको उतने अच्छे तरीके से समझ में नहीं आता कि इंजेक्शन कैसे लगाना है या कोई भी प्रोसीजर कैसे करनी है, क्योंकि जस्ट वो थेरोटिकल पढ़ रहे हैं। लेकिन जब वो हॉस्पिटल साइड में जाते हैं तब वो प्रैक्टिकली वो चीज़ करके देखते हैं, किसी, किसी को इंजेक्शन लगा के देखते हैं, तब उन लोगों को ज़्यादा समझ में आता है कि हम कौन से डिग्री से देना है, तो कैसे इंजेक्शन को पकड़ना पड़ेगा, वो सब डिटेल में वो सब सीखते हैं जब तक वो प्रैक्टिकल नहीं करते। काइनेस्थेटिक का मतलब वही है, जब हम प्रैक्टिकली कुछ चीज़ करके देखते हैं तब, तब वो चीज़ हमें ज़्यादा अच्छे से समझ में आती है। तो this is a four styles of effective learning. I hope you all are understand about, about the effective learning styles. तो नेक्स्ट है Strategies of effective study habit. Effective study habit की कैसी स्ट्रेटजीज रहती है, जैसे कि फर्स्ट है डेवलप ए स्टडी शेड्यूल। सबसे पहले हम लोगों को एक स्टडी का शेड्यूल बनाना पड़ेगा। उसमें कुछ पॉइंट है जैसे कि set aside specific study time. हमें, हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, एक स्पेसिफिक स्टडी टाइम सेट करना पड़ेगा। उसी टाइम पे हम रोज़ रेगुलरली पढ़ाई करेंगे। जैसे कि अभी हम सुबह चार से छः बजे तक, सात बजे तक अगर पढ़ रहे तो रेगुलर डेली हमें उसी टाइम पे पढ़ना पड़ेगा। फिर हमारे बॉडी को भी वो हैबिट हो जाएगी कि नहीं नहीं इस टाइम पे हमें पढ़ना है। फिर आप अलार्म लगाए या ना लगाए फिर भी आपको उसी टाइम आप उठ जाएंगे और पढ़ाई को बैठेंगे और आपको ज़्यादा समझ में आएगा। और कुछ बच्चे जो रात को पढ़ते हैं, जैसे कि आठ के आठ बजे से लेकर दस बारह बजे तक, ऐसे फिर उनको उसी टाइम पे पढ़ना है। जो भी स्पेसिफिक टाइम वो सेट करते हैं उसी टाइम को उन लोगों को पढ़ना पड़ेगा फिर रेगुलरली, तभी वो अच्छे से पढ़ पाएंगे। Then how much time should I study, ये भी हमको पहले देखना पड़ेगा कि हमें कित, आ, कितना, कितना आवर्स हमें पढ़ना है और उतनी आवर्स हम पढ़ाई कर लेंगे, ना कि ज़्यादा ना कि कम। देन डेली रिव्यू हमें करना है। डेली रिव्यू मतलब जो भी हम पढ़, अभी आज हमने जो भी पढ़ा है रेगुलरली हम जो पढ़ रहे हैं उसको हमें एक बार से रिव्यू करना है। नहीं तो क्या जो पढ़ा वो चला गया बाद में देखेंगे, ऐसा नहीं। जो भी आज हमने पढ़ा है तो एक बार हमें उसको रिव्यू करना है, that is a daily review. Then pre exam review, study when you are at your peak. हमें एग्ज़ाम से पहले जब अब, अब हमारी एग्ज़ाम आठ दस दिन बाद है तो हमें क्या एक बार एग्ज़ाम से पहले भी उसका रिव्यू करना पड़ेगा, प्री एग्ज़ाम वो हमें पढ़नी पड़ेगी चीज़। देन बोनस स्टडी टाइम, अभी bonus study time that means अभी एग्ज़ाम है तो थोड़ा सा हमने जो भी टाइम शेड्यूल बनाया है जैसे फाइव आवर्स का, सिक्स आवर्स का, फोर आवर्स का, तो उसमें अभी हमें थोड़ा सा और ऐड करना पड़ेगा क्योंकि अभी हमारे एग्ज़ाम है तो थोड़ा सा अगर हम ज़्यादा पढ़ेंगे तो वो हमारे लिए अच्छा होगा। ऐसे हमें बोनस स्टडी टाइम भी कुछ कुछ टाइम पे देना पड़ेगा। देन नेक्स्ट है डेवलप ए काम पॉजिटिव एटीट्यूड। उसमें है be calm and patience with yourself. जब भी हम पढ़ाई कर रहे हैं तो पहले तो हमें खुद को काम करना पड़ेगा, शांत करना पड़ेगा और पेशेंस रखनी पड़ेगी कि नहीं ये आराम से हो जाएगा, आज मैं पढ़ लूँगी, ऐसे करके आपको पढ़ने को बैठना है। नहीं तो नहीं नहीं इतना सारा है मैं कब पढ़ूँगी, ऐसे अगर आप टेंशन में आएंगे तो आप कुछ भी नहीं पढ़ पाएंगे। इसलिए सबसे पहले खुद को काम कीजिए, शांत कीजिए और पेशेंस रखिए, खुद पे कॉन्फिडेंस बिल्ड कीजिए कि नहीं आप ये सब पढ़ सकते हैं, ये सब कर सकते हैं। देन फोकस ऑन पॉजिटिव्स. हाँ, एक पॉजिटिव्स के बारे में आप सोचिए उधर कि नहीं ये तो मुझे आता है, ये मैं पढ़ सकती हूँ, और आप पढ़ने को सीधा सीधा बैठ जाइए। कोई भी निगेटिविटी जो है वो आपके, आप आपके मन में न लाए। Then next is the avoid negativity, अभी मैंने बताया ही है। Then no one learns everything overnight. हाँ, ये सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि कोई स्टूडेंट क्या करते हैं, अभी कल एग्जाम है क्या तो आज रात भर पढ़ लेते हैं और एक, एक रात में ही सब कुछ पढ़ना चाहेंगे और एक रात में ही अब पढ़ाई करके वो बोलते कि नहीं अभी मैं पास, एक ही रात में अब पढ़ाई करके मैं पास हो जाऊंगा। तो ऐसा नहीं करना है। No one learns everything overnight. एक रात में आप पूरा सिलेबस नहीं पढ़ सकते हो, उसके लिए आपको पहले से ही पढ़ाई करनी पड़ेगी। आप भले ही पढ़ाई कर लोगे एक नाइट में तो वो पूरी आपके दिमाग से ऊपर जाएंगी और जस्ट आपको पढ़ना है ऐसे करके आप वो पढ़ लेंगे, आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। तो पहले से आप वहाँ पे पढ़ाई करना शुरू कर देना है। Then take a frequent breaks, उसमें है गिव your mind और रेस्ट। पूरा दिन और पूरी रात आपको पढ़ाई नहीं करनी है, आपको बीच बीच में थोड़ा सा रेस्ट भी लेना है, थोड़ा सा आपके माइंड को रेस्ट देना पड़ेगा। Then go for walk. अभी आपने टू आवर्स थ्री आवर्स पढ़ लिया है तो थोड़ा सा उठिए, बाहर जाइए, थोड़ा सा फ्रेश हवा लीजिए, ऐसे करके आप थोड़ा सा वॉक वगैरह भी आपको करना है। Then ride your bike and all, जैसे कि अगर आप कोई पेट पाल रहे हो तो आप उसको लेके थोड़ा सा जाइए, बाइक राइड कीजिए और जो भी आपको पसंद है ऐसी चीज़ें आप कर सकते हो वहाँ पे। उससे क्या होगा, आपका जो माइंड है वो फ्रेश रहेगा और आप फिर से अब जब पढ़ाई करने को बैठेंगे तब एकदम फ्रेशली और अच्छे से पढ़ाई कर पाओगे। Then next है develop a critical reading skill. उसमें फर्स्ट पॉइंट है nursing text books are complex reading. हाँ, जो nursing टेक्स्ट बुक होते हैं वो थोड़े से पढ़ने के लिए थोड़े से कॉम्प्लेक्स होते हैं रीडिंग करने के लिए। जैसे कि अभी हम फर्स्ट ईयर में है तो हमको थोड़ा सा वो क्रिटिकल लगता है, तो वो क्या धीरे धीरे वो डेवलप हो जाएगा। लेकिन फिर भी अपने को क्या करना है, जो अब रीडिंग स्किल है हमारी वो इंक्रीज कर, करनी पड़ेगी, इम्प्रूव करनी पड़ेगी। Then poor reading skill make understanding difficult. अगर हम अच्छे से उसको पढ़ ही नहीं रहे तो हमारी, हमको और डिफ़िकल्ट जाएगा वो समझने में। इसीलिए हमको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हमारे जो रीडिंग की स्किल है वही डेवलप करनी पड़ेगी, तभी जो भी मैटर है, जो भी कंटेंट है वो हमें इजीली समझ में आएगा। Then students need to learn to read for key information. और जब भी हम पढ़ते हैं, कोई अभी बुक हम पढ़ रहे हैं तो थोड़ा सा हाईलाइट लेके हमें क्या की इन्फॉर्मेशन जो ही है, जो भी है इम्पोर्टेंट पॉइंट जो भी है उसको थोड़ा सा हाईलाइट करके थोड़ा सा वो अच्छे से हमें पढ़ना है, ताकि वो जो हाईलाइट किए हुए वर्ड है वो हमें एग्ज़ाम में अच्छी तरह से कैसे याद आएंगे, तो फिर उसके बारे में जो भी है कंटेंट हम थोड़ा बहुत वहाँ पे लिख पाएंगे। इसीलिए हमें जो की इन्फॉर्मेशन है वो अच्छे से पढ़नी पड़ेगी। Next is form a study group.
Working together facilitates problem solving. जब हम स्टडी में पढ़ते हैं तो अगर अभी चार पांच लोग हम स्टडी ग्रुप करके पढ़ रहे हैं तो अगर किसी एक, एक स्टूडेंट को क्या है, अगर अच्छे से कोई टॉपिक समझ में नहीं आया तो अनदर वन जो है उसका स्टडी ग्रुप का मेंबर हो उसको एक्सप्लेन करके समझाएगा। तो ऐसे इससे क्या होगा कि जो भी टॉपिक, जो भी कंटेंट है, जो भी टॉपिक है, जो एक स्टूडेंट को नहीं समझ में आएगा तो अनदर जो ग्रुप मेंबर है वो उसको अच्छे से समझा पाएंगे, तो सब जो डाउट है वो क्लियर होंगे। Then group membership foster a cooperation. This is very important point कि जब भी हम ग्रुप फॉर्म करेंगे तो ग्रुप में कोऑपरेशन होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर चार पांच ग्रुप मेंबर है उसमें से अगर एक दो ग्रुप मेंबर ऐसे कहेंगे नहीं नहीं मैं किसी को एक्सप्लेन नहीं करूँगा, मुझे आता तो है लेकिन मैं मेरे पास ही रखूँगा, तो इससे नहीं होगा। तो उन सब मेंबर्स में कोऑपरेशन होना चाहिए। Then less chance of missing important material. इससे क्या होगा, अगर हम ग्रुप स्टडी करेंगे तो जो भी इम्पोर्टेंट मटेरियल है वो मिस नहीं होंगे, आप लोग पूरा का पूरा जो कंटेंट है वो अच्छे से पढ़ पाओगे। देन डिक्रीजेज द डिप्रेशन, आप डिप्रेशन में भी नहीं जाओगे, ग्रुप में मिलके आप अच्छे से पढ़ाई कर पाओगे। देन इंक्रीज द प्रोडक्टिविटी, इससे क्या होगा, आपको अच्छे तरीके से सब कुछ समझ में आएगा तो आप अच्छे तरीके से एग्जाम में लिख पाओगे और आपका रिजल्ट, आपका स्कोर भी अच्छा आएगा। That means your productivity is ultimately increases because of the group study. Then next is the self care. जब हम पढ़ाई करते हैं तो तब हम सिर्फ हमें पढ़ाई में इतना ध्यान देते हुए हमारे जो सेल्फ केयर है वो भी करना है हम लोगों को। जैसे कि गेट इनफ स्लीप, हमें इनफ स्लीप लेनी है, पूरे रात भर <coughs> दिन भर सिर्फ पढ़ते ही नहीं बैठना है, इनफ हमें वहाँ पे स्लीप लेनी है। Eat right, this is very important. हमें कुछ गलत सलत नहीं खाना है, प्रॉपरली डाइट हमें वहाँ पे लेना है, प्रॉपरली हमें खाना खाना है, टाइम टू टाइम खाना है, नहीं तो आपके पेट में भी गड़बड़ हो जाएगी, फिर आप पढ़ाई में भी कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाओगे। Then stress reduction, stress reduction करने के लिए आप थोड़ा सा टीवी देख लीजिए, थोड़ा सा जो आपका फेवरेट गेम है वो खेल लीजिए, थोड़ा सा आउटडोर जाके वॉक कीजिए, ऐसे कुछ भी आप शॉर्ट वहाँ पे स्नैप ले सकते हो आपका स्ट्रेस रिडक्ट करने के लिए। देन मैनेज टाइम इफेक्टिवली, पढ़ाई के लिए आपको इफेक्टिवली टाइम मैनेज करना पड़ेगा कि कितने समय तक आपको बाहर जाना है, कौन सा गेम खेलना है तो आप वो कितने टाइम तक खेलेंगे, टीवी देख रहे हो तो कितने टाइम तक देखेंगे, पूरा ये जो है टाइम उसका प्रॉपरली मैनेज होना चाहिए, तभी आप अच्छे से आपका जो भी सिलेबस है वो कवर कर पाओगे। Then next is the study group ground rule. उसके बारे में हम देखेंगे कि स्टडी ग्रुप ग्राउंड रूल क्या है। Understand and accept group purpose.
अगर आप ग्रुप में मिलके स्टडाई स्टडी कर रहे हो, पढ़ाई कर रहे हो, तो सबसे पहले आपका ग्रुप का जो पर्पज़ है वो आपको समझना पड़ेगा कि हमने ये ग्रुप क्यों फॉर्म किया है। ऐसा तो नहीं है ग्रुप में जाके सिर्फ इधर उधर की बातें कर ले, पढ़ाई के छोड़ पढ़ाई को छोड़ के बाकी सभी बात कर ले और पढ़ाई नहीं कर रही। तो सबसे पहले आपको आपके ग्रुप का जो पर्पज़ है कि हमें अच्छा स्कोर करना है, इसीलिए हमने ये ग्रुप फॉर्म किया है, ऐसा एक आपके ग्रुप का जो भी पर्पज़ है वो एक्सेप्ट कर लीजिए। Then contribute ideas, information, opinions and feeling. पूरे ग्रुप मेंबर के जो भी कॉन्ट्रीब्यूशंस है, जैसे कि कुछ अच्छे अच्छे आइडियाज़ है, कुछ इन्फॉर्मेशन है, वो सुन लीजिए, एक दूसरे को ओपिनियन दीजिए कि कैसे आप अपने ग्रुप को इफेक्टिव बनाएंगे जिससे कि आपकी स्टडी जो है वो इफेक्टिवली हो पाएगी। Then invite and encourage the some from all the members. आप और भी आपके ग्रुप मेंबर बढ़ाने के लिए और भी जो अदर स्टूडेंट है उनको भी आप इनवाइट कर सकते हो। देन लिसन इंटेंशली, जो भी अगर अदर ग्रुप मेंबर कोई बता रहा है कि ये इम्पोर्टेंट टॉपिक है, इसको आप ऐसे पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा, तो उसको अटेंटिवली आपको आप लोगों को सुनना पड़ेगा। नहीं ये तो कुछ भी बोलता है, ऐसे करके आप उसको इग्नोर अवॉइड नहीं कर पा नहीं करना है आप लोगों को। Then show group member support and respect, एक दूसरे के लिए वहाँ पे आपको सपोर्ट और रिस्पेक्ट शो करनी पड़ेगी, तभी आपका जो ग्रुप है, स्टडी ग्रुप है, वो इफेक्टिवली वर्क करेगा। Then management of study time. अभी अब हम देखेंगे कि स्टडी टाइम को कैसे मैनेज करेंगे। सबसे पहले सेट गोल्स। आपको एक गोल सेट करना पड़ेगा। अभी आप कोई सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, न्यूट्रिशन, बायोकेमिस्ट्री, कौन सा भी आप फॉर एग्जांपल ले लो, एक सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, तो आपको एक गोल सेट करना पड़ेगा कि कितने टाइम तक हमको पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कौन सा टॉपिक फर्स्ट पढ़ना है, इन सब के बारे में और क्यों हमें ये पढ़ना है, ये सब आप पहले सेट कर लीजिए। यूज़ द कोर्स आउटलाइन, उसका जो भी सिलेबस है वो आप साथ में ले लीजिए कि आपको कैसे कैसे पढ़ना है। Then work to boost memory, आपकी मेमोरी बूस्ट करने के लिए आपको थोड़ा सा वर्क करना पड़ेगा, जैसे कि आप थोड़ी देर तक, जैसे कि टेन फिफ्टीन मिनट तक मेडिटेशन कर सकते हो, ऐसे कुछ थोड़ा सा मेमोरी बूस्ट करने के लिए आप कुछ कर सकते हो। Then learn what work best for you, आपको ऐसी चीज़ें पढ़नी है जो आपको बेस्ट, मतलब आपकी जैसी स्टडी की स्टाइल है, जैसे कि हमने स्टाइल्स देखे स्टडी के डिफरेंट डिफरेंट, उस तरीके से आपको वही पढ़ना है जो आपके लिए बेस्ट है, जिससे आप बेस्ट स्कोर कर सकते हो। Then study difficult concept first, जो भी डिफ़िकल्ट कॉन्सेप्ट है, जैसे कि अभी पूरे सिलेबस में आपका एक दो चैप्टर ऐसे रहते हैं जो आपको बिल्कुल पसंद नहीं है, जो आपको बहुत डिफ़िकल्ट लगते हैं, तो आप क्या करते हो उसे बाद में पढ़ लेंगे, बाद में पढ़ लेंगे, बहुत बोर है, ऐसा करके छोड़ देते हैं। तो वैसा नहीं करना, पहले आप जो भी डिफ़िकल्ट है, जो आपको नहीं समझ में आ रहा है, वो पहले लीजिए और वो उसका कॉन्सेप्ट क्लियर कीजिए, और बाद में आप जो इजी वाले टॉपिक से, इजी वाले यूनिट से वो आप बाद में पढ़ सकते हो, क्योंकि वो आपको, आपको आपके मन में ऐसा बना रहता है कि नहीं नहीं ये तो मुझे आता ही है, तो आप वो पढ़ लेंगे। इसलिए पहले आपको डिफ़िकल्ट जो भी कॉन्सेप्ट है उसको प्रायोरिटी देनी है।
Then work in a short blocks, take a breaks. आपको पढ़ाई करते टाइम थोड़ा सा ब्रेक्स भी वहाँ पे आपके लिए लेना है। देन ग्रुप स्टडी करनी है। देन डोंट स्किप क्लास. जो भी क्लास आप पढ़ते हो, जो भी क्लास अटेंड करते हो स्कूल में, कॉलेजेस में, वो आपको स्किप नहीं करना करना है। अगर आप कुछ उस उस क्लास में नहीं आपको ज़्यादा समझ में आ रहा है तो आपके कान पर वो पड़ेगा तो आपको थोड़ा बहुत उसके बारे में कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, तो आप उसके बारे में एग्जाम में लिख पाओगे। तो इसीलिए आपको जो क्लासेस है वो स्किप नहीं करने। क्रिएट अ स्टडी स्ट्रेटजीज, एक स्टडी के लिए आपको प्रॉपर स्ट्रेटजीज वहाँ पे फॉर्म करनी पड़ेगी, जैसे कि टाइम क्या है, कितने टाइम तक पढ़ना है, कौन से समय पे पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, इन सब चीज़ों के बारे में एक स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी। देन प्रायोरिटीज़ देनी पड़ेगी, कौन से सब्जेक्ट को पहले पढ़ना है इसके बारे में आपको पहले ही डिसाइड करना पड़ेगा। Then don't wait till the last minute. ऐसा नहीं कि एग्ज़ाम आने तक आप वेट करें, नहीं नहीं एग्ज़ाम के एक दिन पहले पढ़ूँगा, दस दिन पहले पढ़ूँगा, ऐसे नहीं। अभी आपके पास टाइम है, अभी आप शुरू करेंगे पढ़ाई करने को, तभी आपकी पढ़ाई आगे जाके कंप्लीट हो पाएगी। Then find your peak study hours. That means आप कौन से टाइम में अच्छा पढ़ सकते हो, जैसे कि मॉर्निंग टाइम जो है वो सब लोगों के लिए अच्छा होता है, जब आप अच्छे से पढ़ सकते हो और आपको समझ में भी आता है। बहुत लोग ऐसे कहते कि नहीं नहीं जो हमने सवेरे पढ़ा सवेरे पढ़ा था वो हमको ज़्यादा अच्छे से याद रहता है। Then next is the characteristics of successful study group. Successful study groups की कैरेक्टरिस्टिक क्या है? Each member contribute to session, जो एवरी मेंबर से वो कंट्रीब्यूट करता है सेशन में। Then group members actively listen without interrupting. जब कोई एक मेंबर जो है ग्रुप का बात कर रहा है तो जो अनदर मेंबर है वो इंटरप्ट नहीं करेगा, पहले उसकी पूरी बात जो है वो ख़त्म कर, करने देना है हमको। Then group member are prompt and come prepared. जो भी ग्रुप मेंबर है, जो भी हमने पहले डिसाइड किया था कि कल हम ये टॉपिक पढ़ेंगे तो उस टॉपिक के बारे में हमको प्रिपेयर्ड होके आना है। Then group stays focused on task. जो भी ग्रुप है वो सिर्फ टास्क पे फोकस करना है कि ये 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 हमें पढ़ने के लिए हमने ये ग्रुप जो है बनाया है, न कि गॉसिप्स के लिए। Then group members show respect for each other. एक दूसरे के लिए हमें वहाँ पे रिस्पेक्ट भी शो करना है। Then group member feel free to ask the question. जो भी ग्रुप मेंबर है वो एक एक दूसरे के लिए, एक दूसरे को क्वेश्चन पूछने के लिए ऑलवेज फ्री रहने चाहिए। ऐसा थोड़ा सा मीन्स हेजिटेट नहीं होना है कि मैं कैसे पूछूँ फिर बाकी लोग मुझ पे मुझ पे हंसेंगे, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। देन प्रोवाइड इमोशनल सपोर्ट भी देना है। अगर कोई स्टूडेंट जो है, कोई फ्रेंड जो है ग्रुप मेंबर अच्छे से नहीं पढ़ सकता है, उसकी मेमोरी वीक है, तो वहाँ हमें उसको इमोशनली सपोर्ट भी देना है। Then question each other on the material. जो भी हमने पढ़ा है तो उसके बारे में हमें एक दूसरे से क्वेश्चन पूछने हैं। देन कंपेयर नोट्स, एक दूसरे के नोट्स हमें कंपेयर करने पड़ेंगे क्योंकि कोई टॉपिक छूटा तो नहीं है ना, वो उससे क्लियर हो जाएगा। Then focus on everyone learning as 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 he or she can.
मतलब एक दूसरे के जो लर्निंग है वहाँ पे हमें फोकस करना है कि वो कैसे पढ़ रहा है, हम खुद को अच्छे से कैसे इम्प्रूव करें। Then stay positive, we can do this together. Always हमें पॉजिटिव थिंक करना है कि एक दूसरे के साथ में मिलके, सबके साथ मिलके हम ये कर ही सकते हैं। Then try and predict the test question. कोई टेस्ट वगैरह फॉर्म करके आप खुद से भी वो पढ़ सकते हैं।